संजीवनी अस्पताल बाल एवं शिशु रोग, general surgery, plastic surgery, neuro surgery, नेत्र रोग, फिजियोथेरेपी, स्त्री एवं प्रसूति रोग, हृदय एवं शुगर रोग, हड्डी एवं जोड़ रोग, कार्डियोलॉजी, दंत रोग, इमरजेंसी चिकित्सक सुविधाओं में एक भरोसेमंद नाम है।
नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Sadaknama डॉट कॉम। इस वक्त मैं मौजूद हूं सिरसा में और सिरसा के लिए खुशखबरी है कि 21 नवंबर को हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी हैं, वो सिरसा के babasarsainathmedicalcollege का भूमि पूजन करेंगे। जी हम आपको बता दें कि ये कार्यक्रम है वो लगभग फाइनल हो चुका है। 21 तारीख को मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी हैं वो सिरसा पहुंचेंगे और मेडिकल कॉलेज का भूमि पूजन करेंगे। हम आपको बता दें कि मेडिकल कॉलेज का आ, टेंडर हो चुका है, क्योंकि इससे पहले ईपीसी की मंजूरी है टेंडर को मिल चुकी थी और ये मेडिकल कॉलेज की निर्माण को लेकर के लंबे समय से मांग है वो चल रही थी। कई सालों से ये मांग चल रही थी कि सिरसा में मेडिकल कॉलेज बनाया जाए, क्योंकि सिरसा में जो आ, सिविल हॉस्पिटल है वो 100 बेड का हॉस्पिटल है, लेकिन उसकी हालत भी काफ़ी जर्जर है। वहाँ पर चाहे डॉक्टरों की कमी की बात करें, चाहे हॉस्पिटल्स को लेकर के, तो हरियाणा सरकार ने ये घोषणा की थी कि हरियाणा के प्रत्येक ज़िले में एक मेडिकल कॉलेज का निर्माण है वो किया जाएगा। ये घोषणा है वो मनोहर लाल सरकार ने की थी, लेकिन उसके बाद से लगातार पूरे हरियाणा में अलग-अलग ज़िलों में मेडिकल कॉलेज के निर्माण है वो चल रहे हैं और सिरसा में इसके निर्माण को पहले मंजूरी है वो दी जा चुकी है, इसकी घोषणा है वो की जा चुकी है और इसका शिलान्यास भी जो महामहिम राष्ट्रपति हैं उन्होंने कुरुक्षेत्र में किया था। और उसके बाद से सिरसा में जगह है वो तलाशनी शुरू हुई और ये जो जगह है सिरसा में जो साइट है वो चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी के बिल्कुल सामने है। और ये चूँकि पहले एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की जगह थी, जो पहले आ, उसके बाद जो स्वास्थ्य विभाग को ये जगह है वो ट्रांसफ़र की गई और अब चूँकि इसके निर्माण को हरी झंडी मिल चुकी है, 21 तारीख को मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी हैं वो इसका भूमि पूजन करने वाले हैं। ये 832 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है, 832 करोड़ रुपए की लागत से ये मेडिकल कॉलेज है वो बनाया जाएगा। इस मेडिकल कॉलेज में जहां सिरसा जिले के साथ-साथ चाहे पंजाब और राजस्थान के इलाके के लोगों को यहां पर स्वास्थ्य सुविधाएं मिलेंगी, वहीं यहां पर एमबीबीएस के कोर्स यानी स्टूडेंट्स को भी एक बड़ा फ़ायदा मिलेगा। कोर्स है वो एमबीबीएस के शुरू हो पाएंगे और इस मेडिकल कॉलेज का अपना नर्सिंग कॉलेज भी होगा, यानी कि यहाँ पर युवा हैं जहाँ वो अपनी पढ़ाई कर पाएंगे। इसके साथ-साथ यहाँ पर जो स्वास्थ्य सुविधाएं भी सिरसा ज़िले को मिल पाएगी। और चूँकि इसके मेडिकल कॉलेज के निर्माण को लेकर के लंबे समय से जो मांग है वो चल रही थी और आपको दिखा रहा हूँ तस्वीरें, हमने कुछ दिन पहले आपको जो तस्वीर दिखाई थी कि यहाँ पर जो झाड़ झंखाड़ है मेडिकल कॉलेज की जगह पर उगे हुए हैं, अब यहाँ पर पिछले तीन दिनों से सफाई का काम है वो लगातार जारी है। चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी के बिल्कुल सामने की ये साइट है और यहाँ पर निर्माण कार्य है वो शुरू होगा। उससे पहले तमाम झाड़ झंखाड़ जो भी यहाँ पर उगे हुए थे, ट्रैक्टर्स की मदद से, जेसीबी की मदद से उनको पाटा जा रहा है और यहाँ पर जो जगह है वो समतल की जा रही है, यानी कि साफ सफाई का काम है वो पिछले तीन दिनों से यहाँ पर चल रहा है। और 21 तारीख को मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी हैं वो यहाँ पर आकर के इस मेडिकल कॉलेज का भूमि पूजन करने वाले हैं। यानी सिरसा जिले के लोगों के लिए ये खुशखबरी है और ये कहेंगे कि ये जो है गुड न्यूज़ है कि सिरसा में अब मेडिकल कॉलेज का निर्माण है वो शुरू हो पाएगा बिना देरी के। और हम आपको बता दें कि सिरसा जिले में मेडिकल कॉलेज, ये जो क्षेत्र है Barnala road, Bhagat Singh colony, Chaudhary Devilal university के साथ साथ जो चतरगढ़ पट्टी का इलाका है, वहाँ पर भी जो लोगों में एक उत्साह है वो देखा जा रहा है, क्योंकि मेडिकल कॉलेज बनने से यहाँ पर जहाँ लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएं मिलेगी, युवाओं को यहाँ पर रोजगार मिलेगा, वहीं जो है इस क्षेत्र के जो प्रॉपर्टी के रेट हैं वो भी यहाँ पर बढ़ेंगे, यानी कि जो है प्रॉपर्टी की चांदी है वो यहाँ पर हो जाएगी, ये कह सकते हैं। और 21 तारीख को मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी हैं वो यहाँ पर पहुंचकर इस मेडिकल कॉलेज का भूमि पूजन करेंगे, तो वो जानकारी भी हम आपको दे देंगे। और 21 तारीख को नायब सिंह सैनी जब यहाँ पर पहुंचेंगे उसके बाद जो विस्तार से जो तमाम जो जानकारियाँ हैं वो हो जाएंगी, यानी कि काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा। 24 महीने में इस मेडिकल कॉलेज का निर्माण होना है, यानी कि ये कह सकते हैं कि 2025 और 2026 दो सालों में इसका निर्माण जो है होगा, तो 2027 में यहाँ पर जो है क्लासेस शुरू हो जाएंगी, या यहाँ पर ये कह सकते हैं कि इलाज लोगों का वो यहाँ पर शुरू होगा। पहले कई तरह के पेच है वो इस मेडिकल कॉलेज को लेकर के चल रहे थे कि ये जगह है वो काफ़ी कम है, और दूसरा यहाँ पर चूँकि जब अलग-अलग क्षेत्रों से जब एम्बुलेंस यहाँ पर आएंगी तो क्योंकि चतरगढ़ पट्टी का जो फाटक है वहाँ पर जो है फ्लाईओवर है वो बनाया जाना है, वो मंजूर भी हो चुका है, लेकिन अभी वहाँ पर फाटक है और फाटक बंद रहता है, तो उस बत, उस, उस आ, को लेकर के भी एक पेच था। दूसरा यहाँ पर चूँकि अगर बरनाला रोड से बाबा भूमन शाह चौक से अगर बात करें बरनाला रोड की, तो वहाँ पर भी आ, जो जिला कारागार है उसके आगे आगे जो है जो आ, नेशनल हाईवे है और बाईपास है वो पूरे ज़िले का, चाहे हम डबवाली से क्षेत्र के लोग वहाँ से आए, चाहे रानिया क्षेत्र के लोग भी वहाँ से आए, तो वहाँ से लोग हैं वो यहाँ पर एम्बुलेंस हैं उसकी मदद से यहाँ पर लोग पहुँच सकते हैं। पहले इस मेडिकल कॉलेज को बनाने का जो प्लान था वो सिरसा से बाहर था, यानी कि आउटर पे इसको बना दिया जाए, लेकिन काफ़ी जो है बातचीत के बाद, काफ़ी चर्चाओं के बाद ये यहीं पे तय हो पाया कि यहाँ पे अगर मेडिकल कॉलेज बनेगा तो सिरसा शहर के लोगों को भी बेहतर सुविधाएं हैं वो मिल पाएंगी। हालांकि राजनीतिक लोगों की हम बात करें तो राजनीतिक नेताओं, जो नेता हैं अलग-अलग पार्टियों के, उन्होंने भी इस मेडिकल कॉलेज के श्रेय को लेकर के भी अपने-अपने झंडे गाड़े हैं। यहाँ पर चाहे जब टेंडर हुआ था और उससे पहले जब निर्माण को मंजूरी दी गई थी, ये घोषणा की गई थी, तब डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला थे, उनके जो कार्यकर्ता हैं उन्होंने भी कहा था कि मेडिकल कॉलेज बनाने में उनका एक बड़ा योगदान है। और जो स्थानीय विधायक हैं gopalkanda, उन्होंने भी कहा था कि मेडिकल कॉलेज को लेकर के उन्होंने मुख्यमंत्री से कहा था कि यहाँ पर मेडिकल कॉलेज बनाया जाए। चाहे हम बात करें जो मौजूदा विधायक हैं कांग्रेस के gokulsetia, उनका ये भी कहना है कि लगातार वो मेडिकल कॉलेज को लेकर के संघर्ष कर रहे थे, सड़कों पे मेडिकल कॉलेज की लड़ाई वो लड़ रहे थे। उन्होंने लंबे समय तक भारतीय जनता पार्टी में रहते हुए अपनी ही पार्टी के खिलाफ धरना दिया था और उसके बाद से जो सीएम के ओएसडी है उन्होंने सिरसा में आकर के उनकी मेडिकल कॉलेज की बात है वो मानी थी। तो तमाम जो अलग-अलग नेता हैं वो इस बात का श्रेय ले रहे हैं कि मेडिकल कॉलेज उनके प्रयासों से बना है, लेकिन प्रयास किसके भी हों, लेकिन सिरसा शहर के लोगों के लिए बेहतर सुविधाएं, स्वास्थ्य सुविधाएं हैं वो अब मिलनी शुरू होगी। दो साल बाद मेडिकल कॉलेज के निर्माण को लेकर के तमाम जो अ, अ, अभी जो चर्चाएं थी वो उस पर विराम लग गया है, क्योंकि 21 तारीख को नायब सिंह सैनी यहां पर आकर के इसका भूमि पूजन करने वाले हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप शेयर जरूर कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय जरूर दीजिए कि इस पूरी वीडियो को लेकर के आप क्या सोचते हैं, मेडिकल कॉलेज के निर्माण को लेकर के आपकी क्या राय है। बहुत बहुत शुक्रिया।